नमस्कार दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल साहित्य समाधान में हिंदी भाषा के उद्भव और विकास के तीसरे सत्र से मैं डॉक्टर रीता गौड़ आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हम दो सत्र कर चुके हैं हिंदी भाषा के उद्भव और विकास पर, जिसमें से पहले सत्र में हमने जाना था भाषा किसे कहते हैं, भाषा शब्द कैसे बना, भाषा की परिभाषाएं क्या हैं, उसका स्वरूप क्या है, उसकी विशेषताएं क्या हैं और हिंदी शब्द कैसे बना। दूसरे सत्र में हमने जाना कि हमारे और यूरोप वासियों के आदिम पूर्वज एक ही थे, एक ही स्थान पर रहते थे, एक ही भाषा बोलते थे और निरंतर दो अलगावों के कारण उनकी भाषाएं समय के अंतराल के बाद अलग-अलग हुई और उन्हीं का परिणाम है हमारी हिंदी। तो चलिए आज के सत्र की शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि आज हम क्या कुछ नया पढ़ने वाले हैं, जानने वाले हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों विश्व, विश्व के भाषा परिवार और हिंदी। यानी विश्व में जितनी भी भाषाएं बोली जाती हैं उन सभी को उनके ध्वनि की समानता, उनकी विशेषताओं और उनकी भौगोलिक विशिष्टता और निकटता के आधार पर विद्वानों ने यानी भाषा वैज्ञानिकों ने तेरह भाषा परिवारों में विभाजित किया है और उन्हीं के बारे में हम जानेंगे और हम जानेंगे कि हिंदी भाषा का कौन सा भाषा परिवार है। तो चलिए आज का सत्र शुरू करते हैं। इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे विश्व के भाषा परिवार और हिंदी का परिवार, आर्यों के पूर्ववर्ती भारतीयों के बारे में जानेंगे, यानी आर्यों के आने से पहले भारत में और कौन-कौन सी जातियां आईं और उन्होंने किस प्रकार हमारी हिंदी भाषा को यानी आर्यों की प्रारंभिक भाषाओं को, संस्कृत आदि को किस प्रकार प्रभावित किया, इसके विषय में थोड़ा सा जानेंगे। उसके बाद आर्यों के आगमन पर बात करेंगे और किस प्रकार उनकी भाषाओं को अलग-अलग वर्गों में विभक्त किया गया है उनकी जानकारी प्राप्त करेंगे। और आज की हमारी चर्चा के आधार ग्रंथ होंगे हिंदी भाषा का इतिहास डॉक्टर भोलानाथ तिवारी, हिंदी भाषा की उत्पत्ति आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, हिंदी उद्भव विकास और रूप डॉक्टर हरदेव बाहरी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की चर्चा। सबसे महत्वपूर्ण बात दोस्तों जो आपको ध्यान में रखने की है वो ये कि विश्व में कुल मिलाकर 2746 भाषाएं यानी लगभग 3000 भाषाएं बोली जाती हैं और विद्वानों ने इन सभी भाषाओं को ध्वनि की समानता, उनके व्याकरण, उनके शब्द समूह के तुलनात्मक विश्लेषण और उनकी भौगोलिक निकटता के आधार पर अलग-अलग भाषा परिवारों में विभक्त किया है। यानी आपको ये ध्यान में रखना है कि इस वर्गीकरण के यानी तेरह भाषा परिवारों में विश्व की भाषाओं को विभक्त करने के आधार क्या हैं। तो पहला आधार है ध्वनि, दूसरा है व्याकरण, तीसरा है शब्द समूह और चौथा है भौगोलिक निकटता। और अब ये कौन से भाषा परिवार हैं जिनमें इनको विभक्त किया गया है? तो पहला भाषा परिवार है भारोपीय भाषा परिवार। भारत और यूरोप में इसका क्षेत्र है, इसलिए इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है भारोपीय भाषा परिवार। दूसरा परिवार है द्रविड़ परिवार, तीसरा है चीनी परिवार। आगे चलते हैं। चौथा है सेमेटिक और हेमेटिक परिवार, पांचवा है अमरीकी या जिसको रेड इंडियन भी कहा जाता है ये परिवार, ऑस्ट्रो एशियाटिक, इसे आग्नेय परिवार के नाम से भी जाना जाता है, आग्नेय भाषा परिवार, कॉकेशियन भाषा परिवार, यूराल अल्टाइक भाषा परिवार, सूडानी भाषा परिवार, बांटू भाषा परिवार, बुशमैन भाषा परिवार, बारहवां मलय पॉलिनेशियन भाषा परिवार और अंतिम जापानी कोरियाई भाषा परिवार। तो चलिए थोड़ी थोड़ी सी जानकारी इन सभी भाषा परिवारों के विषय में जानते हैं ताकि हम अपनी परीक्षाओं में आने वाले सभी प्रश्नों के सही तरीके से उत्तर दे सकें। सबसे पहला परिवार कौन सा है? सबसे पहला परिवार हमने जो लिया है वो है भारोपीय भाषा परिवार। भारोपीय भाषा परिवार को सबसे पहले लेने का कारण क्या है? उसका कारण है कि ये एक तो सबसे बड़ा भाषा परिवार है, यानी सबसे बड़ा भाषा परिवार होने का अर्थ क्या है? सबसे बड़ा भाषा परिवार होने का अर्थ है कि विश्व में सबसे अधिक इस परिवार की भाषाएं बोली जाती हैं, इसका क्षेत्र बहुत अधिक विस्तृत है। और आपको ये ध्यान में रखना है कि हमारी हिंदी भारोपीय भाषा परिवार की ही भाषा है, इसलिए इसके विषय में थोड़ी विस्तृत जानकारी हम लेंगे और बाकी सारे परिवारों के विषय में केवल आवश्यक जानकारी, बहुत संक्षिप्त जानकारी हम प्राप्त करेंगे। तो देखिए, भारोपीय भाषा परिवार का क्षेत्र कौन-कौन सा है? भारत है, ईरान है, यूरोप का अधिकांश भाग है, अमेरिका का कुछ भाग है और ऑस्ट्रेलिया है। यानी भारत, ईरान, यूरोप, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया, इतने सारे विस्तृत क्षेत्र में ये भारोपीय भाषा परिवार फैला हुआ है, यानी इस परिवार की भाषाएं बोली जाती हैं। अब आपको ये जानना है कि भारोपीय भाषा परिवार की जो भाषाएं, क्योंकि क्षेत्र बहुत व्यापक है, तो इसमें आंतरिक भिन्नता के आधार पर, पर इस परिवार की भाषाओं को दो वर्गों में विभाजित किया गया। कौन से दो वर्ग हैं? केंतुम और सतम।
केंतुम परिवार की भाषाएं आपको दोस्तों याद होगा जब हमने अपने आदिम पूर्वजों की बात की थी जो मध्य एशिया में कहीं रहते थे और उनमें से एक उनका समूह कहाँ चला गया था, पश्चिम की ओर चला गया था और उस पश्चिमी समूह की भाषाओं से कालांतर में ग्रीक, लैटिन, जर्मन, केल्टिक आदि भाषाएं विकसित हुई थी। तो वही परिवार यहाँ पर आपको बताया जा रहा है। केंतुम परिवार वो है जिसके अंदर कौन सी भाषाएं हैं, ग्रीक, लैटिन, जर्मन और अंग्रेजी आदि भाषाएं इसमें शामिल की जाती हैं। दूसरा जो परिवार है वो है सतम भाषा परिवार। सतम भाषा परिवार की मूल भाषाएं कौन सी हैं? रूसी भाषा है, आर्मीनियन भाषा है और भारत ईरानी भाषाएं हैं। हमें विशेष तौर पर इस पर अपना ध्यान केंद्रित करना है, भारत ईरानी भाषा पर। अब ये जो भारत ईरानी भाषा है इससे कौन से तीन वर्ग हुए? भारतीय भाषाएं निकली, दरद भाषाएं निकली और ईरानी भाषाएं निकली। अब यहां मैं एक बार फिर आपको याद दिला दूं कि जब खोकंद और बदख्शां नामक स्थान पर फिर से हमारे आदिम पूर्वजों में अलगाव हुआ था तो उनमें से आपको ध्यान होगा एक जो समूह था वो किस ओर गया था, ईरान की तरफ गया था। उस ईरान की ओर जाने वाले समूह में से एक समूह टूटकर अलग होकर के दरद यानी पामीर पठार की तरफ चला गया था, पहाड़ी क्षेत्र की तरफ चला गया था। और तीसरा जो समूह था वो हिंदुकुश पार करके भारत की ओर आ गया था और उसी के आधार पर कालांतर में ये भाषाएं विकसित हुई। तो इसलिए हमारी जो भाषा है वो भारोपीय भाषा परिवार के सतम शाखा की भाषा है और यहीं से भारत ईरानी भाषाएं विकसित हुई और उनके तीन भाग कालांतर में हो गए समय के साथ साथ। कौन कौन से? भारतीय भाषाएं, दरद जो पामीर के पहाड़ी भाग में बोली जाती थी, आज भी वहां पर कुछ लोग ईरानी भाषा बोलते हैं, और ईरानी भाषाएं जिनसे पुरानी ईरानी यानी फारसी भाषा, जिससे कालांतर में पहलवी, पर्जिक और मीडिक आदि भाषाएं विकसित हुई। तो ये इस प्रकार से हमारी जो भाषा है, भारतीय आर्य भाषाएं हैं, उनके विकास की पृष्ठभूमि यहाँ शुरू होती है। और आपको ये ध्यान में रखना है कि हमारी भारतीय भाषाएं जो भारोपीय भाषा परिवार से हैं वो भारोपीय भाषा परिवार के सतम शाखा से संबंधित हैं। ये आपको बच्चों ध्यान में रखना है। चलिए आगे चलते हैं और जानते हैं इसके विषय में। अब भारोपीय भाषा परिवार की मूल भाषाएं कौन-कौन सी थी? सतम शाखा की। सतम शाखा की मूल भाषाएं हमने पढ़ा, रूसी, आर्मीनियन और भारत ईरानी थी। और अभी हमने चर्चा की कि भारत ईरानी से तीन वर्ग की भाषाएं विकसित हुई, भारतीय भाषाएं, दरद भाषाएं और ईरानी भाषाएं। भारतीय भाषाओं से जो वर्गीकरण कालांतर में हमारे सामने आता है वो है प्राचीन भारतीय आर्य भाषाएं, जिसे आपको कंठस्थ कर लेना है। ये वर्गीकरण आपके स्मृति पटल पर हमेशा ताजा रहना चाहिए, इससे आप किसी भी प्रकार के भ्रम के शिकार नहीं होंगे, हमेशा सही उत्तर पर ही आपका ध्यान केंद्रित होगा।
पहला जो वर्ग है वो है प्राचीन भारतीय आर्य भाषाओं का, जिसके अंतर्गत वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत शामिल की जाती है। दूसरा वर्ग है मध्ययुगीन भारतीय आर्य भाषाओं का, जिसमें पाली, प्राकृत, अपभ्रंश और अवहट्ठ हैं। और आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं का तीसरा वर्ग है, जिसमें हमारी सारी बोलियां यानी अवधी, ब्रज और कालांतर में विकसित राजस्थानी आदि बोलियां और फिर खड़ी बोली इसमें शामिल की जाती है। तो यानी कि हमारी जो भारतीय आर्य भाषाएं हैं वो किससे संबंधित हैं? भारोपीय परिवार की सतम शाखा से संबंधित हैं। अब प्रश्न ये उठता है कि भारत ईरानी की जो अन्य शाखाएं थीं उनसे कौन-कौन सी भाषाएं विकसित हुई? तो दरद लोगों ने विकसित की कश्मीरी, शिणा और कोहिस्तानी भाषाएं। ईरानियों की विकसित हुई फारसी, ताजिक और पश्तो। तो इस प्रकार भारोपीय परिवार की बहुत सारी भाषाएं विकसित हुई जो विश्व के विशाल भूभाग में बोली जाती हैं। आगे चलते हैं, अब दूसरे भाषा परिवार पर बात करते हैं। दूसरा भाषा परिवार है द्रविड़ भाषा परिवार। द्रविड़ भाषा परिवार का क्षेत्र क्या है? इसका क्षेत्र है दक्षिण भारत। देखिए, आपको साथ में यह भी ध्यान में रखना है कि भारोपीय भाषा परिवार भारत से संबंधित है, अन्य देशों से तो है ही, लेकिन हमारे देश से संबंधित है। द्रविड़ भाषा परिवार हमारे देश से संबंधित है क्योंकि इस परिवार की जो भाषाएं हैं वो दक्षिण भारत में बोली जाती हैं, उत्तर भारत के कुछ क्षेत्र में बोली जाती हैं और पाकिस्तान में बोली जाती हैं। यानी इस द्रविड़ भाषा परिवार के क्षेत्र में ये प्रमुख रूप से तीन क्षेत्र आते हैं, उत्तर भारत, दक्षिण भारत और पाकिस्तान। और इसकी प्रमुख भाषाएं कौन सी हैं? तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम। यानी दक्षिण भारत की जो चार प्रमुख भाषाएं हैं वे सभी द्रविड़ भाषा परिवार का अंग हैं। कुछ विद्वानों के अनुसार हिंदी आदि भाषाओं में ट वर्गीय ध्वनियां, कारक चिन्ह, संयुक्त क्रियाओं का प्रयोग और तीन लिंगों का प्रयोग इसी परिवार की भाषाओं का प्रभाव है। मैंने दोस्तों आपसे शुरू में चर्चा की थी कि हम इन भाषा परिवारों के विषय में जब जानेंगे तो हम ये भी जानेंगे कि इन भाषा परिवारों की भाषाओं ने समय-समय पर हमारी भाषा को किस प्रकार प्रभावित किया, यानी आर्य भाषाओं को किस प्रकार प्रभावित किया। तो यहाँ द्रविड़ भाषा परिवार की भाषाओं का प्रभाव आपके सामने स्पष्ट है कि कुछ विद्वान ये मानते हैं कि हिंदी आदि भाषाओं में जो ट, ठ, ड यानी ट वर्ग की जितनी भी ध्वनियां हैं वो द्रविड़ भाषा परिवार के प्रभाव के कारण आई। दूसरा, कारक चिन्हों का प्रयोग भी इसी भाषा परिवार के कारण हमारे यहाँ आया। संयुक्त क्रियाओं और तीन लिंगों का प्रयोग भी इसी भाषा परिवार की भाषाओं के प्रभाव का परिणाम है। आगे चलते हैं।
तीसरा भाषा परिवार है चीनी भाषा परिवार। चीनी भाषा परिवार का क्षेत्र है चीन, सियाम, तिब्बत, बर्मा, भारत की उत्तरी सीमा के आसपास का क्षेत्र, यानी ये तीसरा भाषा परिवार है जो भारत से जुड़ा हुआ है। आपको ये ध्यान रखना है कि भारोपीय, द्रविड़ और चीनी भाषा परिवार, ये तीन भाषा परिवार जो हमने अभी तक पढ़े, वे सभी भारत से कहीं ना कहीं संबंधित हैं। अब इस परिवार की मुख्य भाषाएं कौन सी हैं? चीनी, सियामी, बर्मी, तिब्बती, मंदारिन। जो विश्व में सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा है वो कौन सी है? मंदारिन भाषा। और मंदारिन भाषा कहाँ की भाषा है? चीन की भाषा है। भारत में मणिपुरी, गारो, बोडो, नागा, नेवारी, ये सब जो आदिवासी जातियां हैं, ये सभी चीनी भाषा परिवार की भाषाएं हैं। ये आपको ध्यान में रखना है। आगे चलते हैं, अगले भाषा परिवार पर बात करते हैं। अगला भाषा परिवार है सेमेटिक और हैमेटिक। सब कुछ विद्वान दोस्तों आपको ये जान लेना चाहिए कि कुछ विद्वान इन दोनों भाषा परिवारों को अलग-अलग मानते हैं, लेकिन बहुमत के आधार पर विद्वानों ने इसे एक ही भाषा परिवार में वर्गीकृत किया है और इसका क्षेत्र है अरब, मिस्र, मोरक्को यानी अफ्रीका का क्षेत्र, आसपास का प्रदेश अफ्रीका और पास के एशियाई क्षेत्र, अफ्रीका के आसपास के जो एशियाई क्षेत्र हैं उनमें भी सेमेटिक और हेमेटिक परिवार की भाषाएं बोली जाती हैं। इनकी प्रमुख भाषाएं कौन-कौन सी हैं? हिब्रू है, अरबी है, प्राचीन मिस्री है यानी मिस्र में जो प्राचीन भाषा बोली जाती थी वो भी इसमें शामिल है, सोमाली, काप्टिक, नामा और फुला आदि भाषाएं इस भाषा परिवार की यानी सेमेटिक और हेमेटिक भाषा परिवार की भाषाएं हैं। और एक बार फिर आपकी स्मृति में ताजा कर दूं कि बाइबल जो ओल्ड टेस्टामेंट है यानी बाइबल की जो मूल भाषा है, प्राचीन बाइबल है, वो प्राचीन हिब्रू भाषा में लिखी हुई है। और हिब्रू कौन से भाषा परिवार की भाषा है? सेमेटिक हेमेटिक भाषा परिवार की भाषा है। आगे चलते हैं। अब अगला जो भाषा परिवार आता है वो है ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार। ये भाषा परिवार का क्षेत्र जो है प्रशांत महासागर और हिंद महासागर के द्वीपों में है। भारत के कुछ क्षेत्रों में भी ये फैला हुआ है, यानी ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार भी भारत से संबंधित है। यानी चार भाषा परिवार अभी तक हमने जो पढ़े वे चार के चार परिवार किससे संबंधित है? भारत से संबंधित है। आपको ये ध्यान में रखना है। इसकी मुख्य भाषाएं हैं मुंडा, मलय और निकोबारी। यूराल अल्टाइक भाषा परिवार अगला भाषा परिवार है। इसका क्षेत्र है यूराल अल्टाइक के मध्य स्थित तुर्की, फिनलैंड आदि देश और इसकी मुख्य भाषाएं हैं तुर्की, उज्बेक, हंगेरियन और फिनिश। फिनलैंड की भाषा फिनिश कहलाती है। ये प्रमुख चार भाषाएं हैं जो इस भाषा परिवार की भाषाएं मानी जाती हैं। अगले भाषा परिवार को देखते हैं।
बांटू भाषा परिवार अगला भाषा परिवार है, यानी सातवें नंबर का भाषा परिवार है और इसका क्षेत्र है मध्य तथा दक्षिण अफ्रीका और जंजीबार द्वीप और इसकी प्रमुख भाषाएं हैं काफिरी और स्वाहिली। बहुत छोटा भाषा परिवार है ये। अमरीकी या रेड इंडियन अगला भाषा परिवार है, इसका क्षेत्र है उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका। इसकी मुख्य भाषाएं हैं अथबस्कन, करीब, एस्किमो, अरबक, चेरोकी, नूतका आदि। ये सभी भाषाएं आदिवासी भाषाएं हैं। कॉकेशियन अगला भाषा परिवार है, इसका क्षेत्र है काले सागर और कैस्पियन सागर के बीच का कॉकेशस का पहाड़ी क्षेत्र। आपको इस क्षेत्र के विषय में याद होगा कि जब हमने चर्चा की थी कि हमारे आदिम पूर्वज मध्य एशिया में किस स्थान पर रहते थे, तो कुछ विद्वानों का मत है कि वे कॉकेशस क्षेत्र में रहा करते थे, यानी कॉकेशस के पहाड़ी क्षेत्र में रहा करते थे। इसकी मुख्य भाषा है जॉर्जियन भाषा। तो यदि प्रश्न पूछा जाए कि जॉर्जियन किस भाषा परिवार की भाषा है, तो आपको ध्यान रखना है कि कॉकेशियन भाषा परिवार की भाषा है जॉर्जियन। अगला भाषा परिवार है सूडानी और इसका क्षेत्र है अफ्रीका में भूमध्य रेखा का उत्तरी क्षेत्र और इसकी मुख्य भाषाएं लगभग 425 हैं, लेकिन उनमें से कुछ प्रमुख यहाँ दी जा रही हैं, होसा, इवे, यरूबा और अशानी इस वर्ग की, इस भाषा परिवार की प्रमुख भाषाएं हैं। अगला भाषा परिवार है बुशमैन। क्षेत्र है इसका दक्षिणी अफ्रीका में ऑरेंज नदी से लेकर नगामी झील तक और इसकी मुख्य भाषाएं हैं एकवे, ओकवे और होतेनतोत। याद रखना है आपको। अगला भाषा परिवार है जापानी और कोरियाई भाषा परिवार। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, जापान, कोरिया और आसपास के द्वीपों में इस परिवार की भाषाएं बोली जाती हैं और इसकी मुख्य भाषाएं हैं जापानी और कोरियाई, जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है। अगला और आखिरी भाषा परिवार है मलय पॉलिनेशियन भाषा परिवार और इसका जो क्षेत्र है वो पश्चिम में मेडागास्कर से पूर्व में ईस्टर द्वीप तक फैला हुआ है और उत्तर में फार्मोसा से लेकर दक्षिण में न्यूजीलैंड तक और इसके अलावा दक्षिण पूर्वी एशिया द्वीप समूह में जावा, सुमात्रा, बोर्नियो, बाली, हवाई द्वीप और मलाया यानी जिसे आजकल मलेशिया के नाम से भी जानते हैं, इन क्षेत्रों में इस भाषा परिवार की भाषाएं बोली जाती हैं। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है कि इस परिवार का नाम है मलय पॉलिनेशियन भाषा परिवार। और इसकी मुख्य भाषाएं कौन सी हैं? इसकी मुख्य भाषाएं हैं मलय यानी मलेशिया की भाषा, इंडोनेशिया की भाषा यानी इंडोनेशियन, जावानीज यानी जावा की भाषा, बालीनीज यानी बाली की भाषा, हवाईयन यानी हवाई द्वीप समूह में बोली जाने वाली भाषा, फिजियन फिजी द्वीप समूह में बोली जाने वाली भाषा और न्यूजीलैंडी यानी न्यूजीलैंड में बोली जाने वाली भाषा। इस प्रकार भाषा वैज्ञानिकों के द्वारा संसार की सभी भाषाओं को इन तेरह भाषा परिवारों में वर्गीकृत किया गया है। और आपको क्या ध्यान रखना है? आपको तीन महत्वपूर्ण बातें ध्यान में रखनी है। पहली बात, हमारी हिंदी किस भाषा परिवार की है? भारोपीय भाषा परिवार की है। हमारी हिंदी भारोपीय भाषा परिवार की किस शाखा की भाषा है? सतम शाखा की भाषा है। और भारत में कितने भाषा परिवारों की भाषाएँ बोली जाती हैं? तो भारत में चार भाषा परिवारों की भाषाएँ बोली जाती हैं और वो भाषा परिवार हैं भारोपीय, द्रविड़, चीनी, ऑस्ट्रो एशियाटिक। ये चार भाषा परिवार हैं जिनकी भाषाएँ भारत में बोली जाती हैं। आगे चलते हैं। अब प्रश्न ये उठता है कि भाषाएँ हमारी जो विकसित हुई, यानी अब हम बात कर रहे हैं भारतीय आर्य भाषाओं की, जो आर्यों के भारत आगमन के बाद विकसित होनी शुरू हुई और इस विकास की प्रक्रिया में सैकड़ों वर्षों का समय लगा। तो ये जो आर्यों की भाषाएँ हैं, इस इनके आगमन से पहले भी क्या भारत में कोई और जातियाँ, जनजातियाँ भारत आई थी? ये प्रश्न है और इस बात को हमें जान लेना चाहिए कि भारत में आर्यों के आने से पहले भी कुछ जातियाँ भारत आईं अन्य देशों से, विश्व के अन्य क्षेत्रों से, और उनकी भाषाओं ने बहुत गहराई से आर्य भाषाओं को प्रभावित किया। इसलिए इनके विषय में बहुत छोटी-छोटी संक्षिप्त जानकारी हमारे लिए होना बहुत जरूरी है। तो देखिए, सबसे पहले इस चर्चा की शुरुआत करते हैं डॉक्टर भोलानाथ तिवारी के इस कथन से। आर्यों के आने के पूर्व भारत में कौन-कौन सी जातियाँ रहती थीं, यह प्रश्न भी प्रस्तुत प्रसंग में विचारणीय है। यानी भोलानाथ तिवारी स्पष्ट कर रहे हैं कि यदि हमें भारतीय आर्य भाषाओं के उद्भव और विकास की जानकारी प्राप्त करनी है तो हमें ये पता होना चाहिए कि भारतीय आर्य भाषाओं के विकास क्रम में अन्य कौन-कौन सी भाषाओं ने, अन्य कौन-कौन से भाषा परिवारों ने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। और इस बात को जानने के लिए हमारे लिए जानना जरूरी है कि आर्यों के भारत आने से पहले और कौन-कौन सी जातियाँ थीं जो भारत में आईं। अब आगे वे कहते हैं क्योंकि उनकी भाषाओं ने हमारी भाषिक धारा को विभिन्न स्तरों पर अनेक प्रकार से प्रभावित किया है। यानी आर्यों के पूर्ववर्ती भारतीय लोगों के विषय में जानना इसलिए जरूरी है क्योंकि इन सभी लोगों की भाषाओं से हमारी भारतीय आर्य भाषाएँ बहुत गहराई से प्रभावित हुई हैं।
विभिन्न क्षेत्रों में अधुनातम शोधों, अधुनातम यानी नए से नए जो शोध हैं, यानी लेटेस्ट रिसर्च जो है, उससे ये बात प्रायः सिद्ध हो चुकी है कि किसी भी ऐसी जाति का पता अब तक नहीं चला जिसे मूलतः भारत भूमि का निवासी माना जा सके। यानी अभी तक प्राप्त जितनी भी जातियां भारत में हैं, वे सभी कहीं ना कहीं उनके पूर्वज भारत में किसी अन्य विश्व के क्षेत्र से आए थे। आगे चलते हैं। यहाँ की छोटी बड़ी प्राय सभी जातियां समय-समय पर बाहर से ही आईं, चाहे जातियां छोटी हो, जातियों का समूह छोटा हो या बड़ा हो, चाहे प्रभावशाली हो, चाहे कमजोर हो या कम प्रभावयुक्त हो, लेकिन वे सभी जातियां बाहर से ही समय-समय पर भारत में आई, जिनमें से प्रमुख चार हैं। यानी सभी भाषा वैज्ञानिकों ने, जिनमें भोलानाथ तिवारी का नाम भी शामिल है, चार ऐसी जातियों का जिक्र किया है जो भारत में आर्यों के आने से पहले आई थी। चलिए उन जातियों के विषय में संक्षिप्त चर्चा करते हैं। आर्यों से पहले आने वाली जातियों में जो चार जातियों के नाम लिए जाते हैं, वे चार जातियां हैं नेग्रिटो, ऑस्ट्रिक, किरात और द्रविड़। द्रविड़ भाषा परिवार की चर्चा हम कर ही चुके हैं, तो आपको यहाँ ये ध्यान में रखना है। अब सबसे पहली जो जाति जिसकी चर्चा भोलानाथ तिवारी ने की है वो है नेग्रिटो। नेग्रिटो जो जाति के लोग थे वो मूलतः अफ्रीका के निवासी थे, यानी ये अफ्रीका से भारत आए तथा ये दक्षिणी अरब और ईरान होते हुए भारत आए। पहले ये अरब प्रदेशों में गए, उसके बाद ये ईरान आए और उसके बाद ये हिंदुकुश को पार करके भारत में प्रविष्ट हुए। यानी नेग्रिटो जाति के लोग अफ्रीका के निवासी और अरब और ईरान होते हुए भारत में आए और फिर पूरे भारत में इस जाति के लोग फैल गए। इनमें से कुछ आसाम, कुछ बर्मा, कुछ अंडमान, कुछ इंडोनेशिया, कुछ मलेशिया, यानी भारत के बाहर दक्षिण पूर्वी एशियाई जो द्वीप समूह हैं जिनमें इंडोनेशिया और मलेशिया और फिलीपीन प्रमुख हैं, उनमें भी इस जाति के लोगों ने अपना विस्तार किया। और आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि हमारे धर्म में जो पीपल की पूजा करने की परंपरा है, हमारे पुराणों में धनुष बाण का युद्ध में प्रयोग करने की जो परंपरा है, वो सब इन्हीं नेग्रिटो लोगों के प्रभाव का परिणाम है। यानी एक बात तो यहाँ जाहिर है कि इन लोगों ने, इन जातियों ने, इन समूहों ने न केवल हमारी भाषा की धारा को प्रभावित किया, बल्कि हमारी संस्कृति को भी गहराई से प्रभावित किया। आगे चलते हैं। दूसरी जो जाति है वो है ऑस्ट्रिक। अब ये ऑस्ट्रिक मूलतः कहाँ के निवासी थे ये जानना चाहिए। जिस तरीके से हमने जाना कि नेग्रिटो अफ्रीका के निवासी थे, तो ये मूलतः भूमध्य सागरीय क्षेत्र के निवासी थे। भूमध्य सागरीय क्षेत्र का अर्थ क्या है? भूमध्य सागरीय क्षेत्र का अर्थ है भूमध्य सागर के आसपास बसा हुआ जो क्षेत्र है वहां पर रहने वाले ये लोग थे ऑस्ट्रिक। और ये नेग्रिटो के बाद भारत में आए।
कहाँ से कौन से रास्ते आए? इराक और ईरान होते हुए भारत आए और उसके बाद ये इंडोनेशिया होते हुए कहाँ चले गए? ऑस्ट्रेलिया पहुंच गए। फर्क क्या है इन दोनों जातियों में? नेग्रिटो भारत में ही सीमित रहे, दक्षिण पूर्वी एशिया में कहीं-कहीं गए, लेकिन ऑस्ट्रिक जनजाति के जो लोग थे वो न केवल भारत आए, इंडोनेशिया गए और उसके बाद वे ऑस्ट्रेलिया तक पहुंच गए। भारत की कोल, मुंडा, खासी, मोनखमेर, निकोबारी जो भाषाएं हैं वो इन्हीं लोगों के द्वारा हमें प्राप्त हुई हैं, यानी ऑस्ट्रिक लोगों की ये मूलतः भाषाएं हैं। और ये जितनी भी भाषाएं हैं, कोल, मुंडा, खासी आदि, ये सभी आदिवासी भाषाएं हैं जो हमारे उत्तर पूर्वी क्षेत्रों में बोली जाती हैं। तो ये हुई हमारे दो जनजातियां जो आर्यों से पहले भारत में आई। अब तीसरी जो जनजाति है वो कौन सी है? किरात। किरात कहाँ के निवासी थे? देखिए, किरात बहुत ही महत्वपूर्ण जनजाति है जिसकी चर्चा न केवल यजुर्वेद में बल्कि हमारे पुराणों में, हमारे ब्राह्मण ग्रंथों में और महाभारत, रामायण में, यहाँ तक कि संस्कृत के अनेक साहित्यिक ग्रंथों में इन किरातों की चर्चा प्रसंगवश मिलती है। तो ये किरात जो जाति थी ये मूलतः यांगत्से सिक्यांग नदी के मुहाने के पास रहने वाले मंगोल थे। और मंगोल भी कौन से? बाद वाले मध्यकालीन वाले मंगोल नहीं, बल्कि वो मंगोल थे जो उनके पूर्वज थे। और यांगत्से सिक्यांग नदी कहाँ है? ये नदी चीन में है। इन्हीं की एक शाखा चीनी सभ्यता और संस्कृति की निर्माता बनी, यानी चीनी संस्कृति और सभ्यता जो बनी वो किरात लोगों के द्वारा ही उसे निर्मित किया गया। ऑस्ट्रिक के बाद ये भारत आए, यानी सबसे पहले नेग्रिटो आए, फिर ऑस्ट्रिक आए, उसके बाद तीसरे नंबर पर किरात आए। और उत्तरी पहाड़ी भागों में, उत्तर का जो पहाड़ी क्षेत्र है वहां ये बस गए, क्योंकि मूलतः ये जंगल में रहने वाले लोग थे। उसके अलावा ये पंजाब, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य भारत, बिहार, आसाम, बंगाल और उड़ीसा में फैल गए। यानी भारत के विशाल भूभाग में इन किरातों ने अपना क्षेत्र बनाया, अपना आवास जमाया। वर्तमान समय में हिमाचल प्रदेश, नेपाल, भूटान, आसाम, मणिपुर और उत्तरी बंगाल तक ये जाति सीमित है। और इस जाति की प्रमुख भाषाएं हैं मेइथेई, कचिन, नगा, गारो, बोडो, लोलो, कुकीचिन, नेपचा, लेपचा और नेवारी आदि इनकी प्रमुख भाषाएं हैं। और इनमें से अधिकांश भाषाएं आदिवासी भाषाएं ही हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। आगे चलते हैं।
अगली जो जाति भारत में आई आर्यों से पहले, वो थी द्रविड़ जाति। द्रविड़ जाति भी मूलतः अफ्रीका के निवासी थी, यानी नेग्रिटो की तरह ये लोग भी अफ्रीका के ही मूल निवासी थे। पहले ये अफ्रीका से भूमध्य सागर की ओर आए, इसके बाद ये ईरान और अफगानिस्तान से लेकर उत्तर भारत सहित कहाँ-कहाँ किन-किन क्षेत्रों में फैल गए, आसाम, बंगाल यानी पूर्वी भारत तक इनका क्षेत्र फैल गया। यानी इन्होंने अपना मूल स्थान कहाँ बनाया? ईरान, अफगानिस्तान, उत्तर भारत, आसाम और बंगाल यानी पूर्वी भारत का कुछ भाग। लेकिन इनकी जो भाषाएं हैं वो तो हैं तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम यानी दक्षिण भारत में बोली जाने वाली भाषाएं हैं। लेकिन यहाँ चर्चा तो की नहीं गई है दक्षिण भारत की, आपके मन में ये प्रश्न सहज ही उठेगा। तो दोस्तों आपको ये ध्यान रखना है कि द्रविड़ जब इन क्षेत्रों में रह रहे थे आर्यों के आने से पहले, लेकिन जब आर्य आए 1500 ईसा पूर्व में, तो उन्होंने द्रविड़ों को उत्तर भारत से हटाया और इसका परिणाम ये हुआ कि वे दक्षिण भारतीय क्षेत्रों में प्रमुख रूप से सीमित होकर के रह गए। और यही कारण है कि इनकी जो भाषाएं विकसित हुई वे प्रमुखतः दक्षिण भारतीय भाषाएं हैं। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अब इनकी जो प्रमुख भाषाएं हैं वो हैं तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम, यानी दक्षिण भारत की चार प्रमुख भाषाएं। इसके अलावा तुलु, कोडगु, कोमली, टोडा, गोंड जो मध्य भारत की भाषाएं हैं, उड़ीसा की भाषा खंद, बिहार की एक भाषा है ओराम और बलूचिस्तान की एक भाषा है ब्राहुई और राजमहल की पहाड़ियों यानी जो क्षेत्र राजमहल की पहाड़ियों का आजकल झारखंड में आता है उस क्षेत्र की मालतो भाषा भी इन द्रविड़ लोगों के द्वारा ही विकसित की गई। अब इनका जो विशाल भाषा क्षेत्र है, इस ऊपर के विवरण से स्पष्ट हो जाता है कि द्रविड़ों ने एक विशाल भाषा परिवार को, एक विशाल भाषा परंपरा को विकसित किया और यही कारण है कि संस्कृत साहित्य में भी द्रविड़ों का उल्लेख मिलता है। हमने चर्चा की थी कि किरातों का उल्लेख भी विभिन्न ग्रंथों में मिलता है, लेकिन द्रविड़ों का जो उल्लेख संस्कृत साहित्य मिलता है वो उल्लेख किरातों के उल्लेख से बिल्कुल भिन्न है, क्योंकि यहाँ पर इन्हें दास, दस्यु और शूद्र कह करके पुकारा गया है। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। तो दोस्तों ये हुए वो चार जातियां जो आर्यों के भारत आने से पहले भारत में आईं और आर्य जब भारत में आए और अपने साथ वो जो भाषाएं लेकर आए उन भाषाओं को इन जनजातियों की भाषाओं ने गहराई से प्रभावित किया, यहाँ तक कि हमारी संस्कृति को भी विशेष रूप से प्रभावित किया। आगे चलते हैं।
अब बात आती है अपने मूल विषय की, यानी आर्यों के भारत आगमन की, जिसकी चर्चा आगे के सत्रों में भी हम विस्तार से करने वाले हैं। तो आर्यों का जो भारत आगमन का समय है, इसे आप रट लीजिए, अच्छी तरह से कंठस्थ कर लीजिए। ये माना गया है 1500 ईसा पूर्व, ये अनुमानित समय है। और ये आपको ध्यान में रखना है कि पश्चिमी और पश्चिमोत्तर सीमा से, यानी जहां पर आज हमारा पंजाब स्थित है और जिस सीमा पर पाकिस्तान स्थित है, उस क्षेत्र में सबसे पहले आर्यों ने प्रवेश किया और अपना स्थायी निवास स्थान बनाया। और ये कहां से आए थे, एक बार फिर याद दिला दूं, खोकंद और बदख्शां से अलग होकर अपने समूह के अन्य लोगों से ये लोग काबुल कंधार होते हुए यहाँ आए थे भारत के पंजाब प्रांत में। और इस पंजाब में वो क्षेत्र भी शामिल है जो वर्तमान में पाकिस्तान का अंग है। तो इस क्षेत्र में आकर इन्होंने अपना स्थायी निवास बनाया। और हमने अभी पढ़ा कि द्रविड़ यहाँ पर पहले से उत्तर भारत में रहते थे, तो इन्होंने उन द्रविड़ों को वहां से हटाया और अपनी प्रभुता वहां पर स्थापित की। हार्नले एक विद्वान हुए हैं, एक भाषाविद हुए हैं, उनकी मान्यता है कि आर्य एक बार में भारत नहीं आए थे बल्कि दो बार में भारत आए, यानी आर्यों ने भारत पर दो बार आक्रमण किए और यहाँ की जो रहने वाली जनजातियां थी, जो उनसे पहले भारत आई थी, उनको दो बार परास्त कर इस क्षेत्र पर अपना अधिकार स्थापित किया। अब तीसरी बात आपको क्या जाननी है? तीसरी बात ये जाननी है कि पूर्ववर्ती आर्य जो थे, यानी अगर हम हार्नले के मत को मान लें कि आर्य दो बार भारत में आए, तो जो पहले आए हुए आर्य थे वो मध्य देश में बसे और जो बाद में आए आर्य उन्होंने कालांतर में मध्य देश से उन्हें हटा दिया और उन्हें उत्तर, दक्षिण, पश्चिम और पूर्व की ओर धकेल दिया, यानी वे मध्य देश से बाहर कर दिए गए और बाद में आने वाले आर्यों ने मध्य देश को अपना स्थायी निवास बनाया। ऐसा मत है किस विद्वान का, किस भाषा वैज्ञानिक का? हार्नले का। ये आपको ध्यान में रखना है। आगे चलते हैं। एक और बात ध्यान में रखनी है आपको कि जो आर्य पहले भारत आए उन्हें विद्वानों ने बाहरी आर्य कहा है। क्यों बाहरी आर्य कहा है? इसलिए बाहरी आर्य कहा है क्योंकि बाद में आने वाले आर्यों ने उन्हें मध्य देश से बाहर कर दिया था। और बाद में जो संस्कृति, जो भाषाएं विकसित हुई, वो किन के द्वारा हुई? जो बाद में आने वाले आर्य थे उनके द्वारा। इसलिए उन्हें परवर्ती आर्यों को भीतरी आर्य कहा है और पहले आने वाले जो आर्य थे उन्हें बाहरी आर्य कहा गया है। हार्नले के अनुसार परवर्ती आर्य ही वैदिक संस्कृति के निर्माता थे और यही कारण है कि विद्वानों ने इन परवर्ती आर्यों को भीतरी आर्य कहकर संबोधित किया है। भारत में अगर मान लिया जाए कि आर्य भाषाओं का प्रारंभ का वर्ष 1500 ईसा पूर्व है तो आप गणना कर लीजिए, आज हमारी आर्य भाषाएँ लगभग सैंतीस सौ वर्ष पुरानी हो चुकी हैं, यानी हमारी भाषाओं की उम्र हो चुकी है कितनी? सैंतीस सौ वर्ष। आगे चलते हैं। अब ये जो आर्य भाषाएँ विकसित हुई, उन आर्य भाषाओं को 1500 से लेकर आज तक उनकी भाषिक विशेषताओं के आधार पर, उनकी ध्वनिगत विशेषताओं के आधार पर अलग-अलग कालखंडों में विभक्त किया गया और प्रमुखतः ये आर्य भाषाएँ तीन कालखंडों में विभाजित की गई। पहले कालखंड की भाषाएँ कहलाई प्राचीन भारतीय आर्य भाषाएँ, जिनका समय माना गया है 1500 ईसा पूर्व से 500 ईसा पूर्व तक, यानी आर्यों के आगमन से लेकर 500 ईसा पूर्व तक का जो समय है वो प्राचीन भारतीय आर्य भाषाओं का समय है। और ये आर्य भाषाएँ कौन सी थी? वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत प्राचीन भारतीय आर्य भाषाओं के अंतर्गत शामिल की जाती हैं। दूसरा जो वर्ग है वो है मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाएँ और इनका समय माना गया है 500 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईस्वी तक। अब 1000 ईस्वी तक के समय में, यानी 500 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईस्वी तक के समय में कौन-कौन सी वैसी भाषाएँ थीं जो मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाएँ कहलाईं? पाली, प्राकृत, अपभ्रंश और अवहट्ट। और उसके बाद हमारी हिंदी की जो भाषाएँ आती हैं, जो बोलियां आती हैं, वे आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं में शामिल की जाती हैं। और इसलिए बहुत सारी परीक्षाओं में पूछा जाने वाला सबसे महत्वपूर्ण सवाल है कि हिंदी के जन्म का वर्ष क्या है। तो हिंदी के जन्म का वर्ष है दोस्तों 1000 ईस्वी, और इस बात को आपको ध्यान में रखना है। और यहीं से आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं के विकास की परंपरा शुरू होती है। तो ये है वो वर्गीकरण जो भारतीय आर्य भाषाओं का विद्वानों के द्वारा किया गया है। अब बात आती है कि हमने जो कुछ भी पढ़ा है उससे संबंधित छोटे-छोटे प्रश्नों पर दृष्टि डालें, उनके सही उत्तर जांचें और हमने कितना समझा, कितना ग्रहण किया, उसकी खुद ही जांच करें। तो सबसे पहला प्रश्न है दोस्तों आपके सामने, विश्व में कुल कितनी भाषाएँ बोली जाती हैं? ऑप्शंस दिए गए हैं 2650, 2746, 2651 या 2243। तो हमने कई बार चर्चा की है कि विश्व में लगभग 2746 भाषाएँ बोली जाती हैं, यानी लगभग 3000 भाषाएँ बोली जाती हैं, इसलिए बी ऑप्शन सही उत्तर है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न है, विश्व की संपूर्ण भाषाओं को कितने भाषा परिवारों में वर्गीकृत किया गया है या विभाजित किया गया है? ऑप्शंस दिए गए हैं चौदह, तेरह, बारह या ग्यारह। अभी अभी हमने विस्तार से पढ़ा कि विश्व की सारी भाषाओं को तेरह भाषा परिवारों में वर्गीकृत किया गया है और इस वर्गीकरण का आधार है ध्वनिगत साम्य और उनकी विशेषताओं में समानता और भौगोलिक निकटता। इनके आधार पर इनके भाषा परिवारों का वर्गीकरण किया गया है और ये भाषा परिवार हैं संख्या में तेरह, जिसकी चर्चा हमने अभी विस्तार से की, इसलिए यहाँ बी ऑप्शन सही उत्तर है। तीसरा प्रश्न देखते हैं। तीसरा प्रश्न है, समस्त भाषा परिवारों में सबसे बड़ा भाषा परिवार कौन सा है? भारोपीय भाषा परिवार, द्रविड़ भाषा परिवार, ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार या चीनी भाषा परिवार? तो ए ऑप्शन यहाँ बिल्कुल सही है, क्योंकि भारोपीय भाषा परिवार विशाल क्षेत्र में बोला जाने वाला भाषा परिवार है। इसकी भाषाएं कहाँ-कहाँ बोली जाती हैं? यूरोप के अधिकांश भाग में बोली जाती हैं, अमेरिका के कुछ भाग में बोली जाती हैं, भारत में बोली जाती हैं और ऑस्ट्रेलिया में बोली जाती हैं। तो ये सबसे विस्तृत भूभाग पर बोली जाने वाली भाषाओं का परिवार है, इसलिए ए ऑप्शन यहाँ पर सही उत्तर है। आगे चलेंगे। भारोपीय भाषा परिवार की शाखाएं कौन-कौन सी है? आर्य और द्रविड़, चीनी, जापानी, केंतुम, सतम या फिर सेमेटिक और हेमेटिक। तो दोस्तों, आर्य और द्रविड़ तो क्या है? जातियां हैं। चीनी, जापानी एक क्या है? भाषा परिवार है। सेमेटिक, हेमेटिक भी एक भाषा परिवार है। तो भारोपीय भाषा परिवार की शाखाएं कौन सी हुई? केंतुम और सतम। ये सी उत्तर यहां पर सही है, इसको आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से भारोपीय परिवार की भाषा का क्षेत्र नहीं है, यानी हमें इसमें से वो ऑप्शन तलाश करना है जहां पर भारोपीय परिवार की भाषाएं नहीं बोली जाती। भारत, ईरान, यूरोप का अधिकांश भाग, अमेरिका और चीन। तो देखिए, भारत ईरान में तो बोली ही जाती हैं, यहां से तो आ ही रहे थे लोग। यूरोप का अधिकांश भाग, इसमें भी बोली जाती हैं, अभी मैंने चर्चा भी की। अमेरिका के कुछ क्षेत्र में भी बोली जाती हैं। तो केवल चीन एक ऐसा क्षेत्र है जहां पर भारोपीय भाषा परिवार की भाषाएं नहीं बोली जाती, क्योंकि चीन का अपना अलग चीनी भाषा परिवार है। तो यहाँ डी ऑप्शन सही उत्तर है। आगे चलते हैं, छठा प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से भारोपीय परिवार की सतम शाखा की उपशाखा नहीं है, यानी सतम शाखा में निम्नलिखित में से कौन सी भाषा शामिल नहीं है? तो ए ऑप्शन है बुशमैन, बी है भारतीय, सी है दरद और डी है ईरानी। तो दोस्तों आपको याद होगा कि भारतीय, दरद और ईरानी ये तो सतम शाखा की भाषाएँ हैं, लेकिन बुशमैन क्या है? बुशमैन एक भाषा परिवार है, इसलिए ए यहाँ सही उत्तर है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं, सातवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी द्रविड़ परिवार की भाषा नहीं है? तमिल, कन्नड़, मलयालम और गारो। तो तमिल, कन्नड़, मलयालम ये सब तो आपको अच्छी तरह से याद होगा कि द्रविड़ परिवार की भाषाएं हैं, क्योंकि द्रविड़ परिवार किससे संबंधित है? दक्षिण भारत से संबंधित है। अब केवल एक ही भाषा ऐसी बची, गारो, जो कि चीनी परिवार में आती है, इसलिए डी ऑप्शन यहाँ पर सही उत्तर है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय आर्य किन से अलग होकर भारत आए? ईरानियों से, दरद से, दोनों से या किसी से भी नहीं, स्वतंत्र रूप से आए। थोड़ा सा सोचने की आवश्यकता है, थोड़ा दिमाग पर जोर डालिए, आपको याद आ जाएगा कि हमने चर्चा की थी कि भारतीय आर्य किस किस से अलग हुए? ईरानियों से अलग हुए, क्योंकि ईरानी कहाँ चले गए थे? ईरान और मर्व की ओर चले गए थे। दरद कहाँ चले गए थे? पामीर के पहाड़ी क्षेत्र की ओर चले गए थे और उनसे अलग होकर के आर्य भारत में आए, हिंदुकुश की पर्वत श्रृंखला को पार कर पंजाब में स्थायी रूप से बस गए। यानी उत्तर क्या होगा? सी ऑप्शन यहाँ पर सही उत्तर है। आगे चलते हैं, आर्यों के भारत आगमन का समय क्या माना गया है? अभी मैंने आपसे चर्चा की थी कि इसे आपको कंठस्थ कर लेना है। 1500 ईसा पूर्व, 2200 ईसा पूर्व, 1800 ईसा पूर्व या 1600 ईसा पूर्व। तो ये ऑप्शन यहाँ पर सही उत्तर है। 1500 ईसा पूर्व वो अनुमानित समय है जो भारत में आर्यों के आगमन का निर्धारित किया गया है। अगला प्रश्न, किस विद्वान ने आर्यों के दो बार में भारत आने का मत प्रस्तुत किया है? कीथ, मैक्समूलर, टेलर या हार्नले? तो आपको याद होगा बच्चों, देखिए हालाँकि कीथ भी भाषा वैज्ञानिक हैं, मैक्समूलर भी भाषा वैज्ञानिक हैं, हार्नले भी भाषा वैज्ञानिक हैं और टेलर एक इतिहासकार हैं। इन चारों में से हार्नले वो भाषाविद हैं जिन्होंने ये मत प्रस्तुत किया कि आर्य दो बार में भारत आए थे। तो ऐसी स्थिति में कौन सा सही उत्तर हुआ? डी विकल्प यहाँ पर सही उत्तर है। तो दोस्तों ये हुआ हमारा आज का सत्र और इस सत्र में हमने चर्चा की भाषा परिवारों की कि विश्व की 3000 भाषाओं को कितने भाषा परिवारों में विभाजित किया गया है। उन भाषा परिवारों के विषय में हमने जाना। हमने ये जाना कि भारोपीय भाषा परिवार ही वो परिवार है जिससे हमारी आर्य भाषाएँ संबंधित हैं, जुड़ी हुई हैं। भारोपीय भाषा परिवार को हमने थोड़ा विस्तार से जाना। उसके बाद हमने भारत में कौन-कौन सी आर्यों से पहले जातियां आईं उनकी चर्चा की। फिर हमने आर्यों के आगमन की चर्चा की और किस प्रकार पूर्ववर्ती जातियों ने आर्यों की भाषा परंपरा को प्रभावित किया, इस पर भी हमने चर्चा की।
और फिर हमने ये भी जान लिया कि आर्य भाषाओं का वर्गीकरण किस प्रकार विद्वानों ने किया है, यानी प्राचीन भारतीय आर्य भाषाएं, मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाएं और आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं के विषय में भी हमने थोड़ी सी सांकेतिक जानकारी प्राप्त की, जिनकी चर्चा आगे के सत्रों में हम विस्तार से करने वाले हैं। उम्मीद करती हूँ कि आज का सत्र आपको रोचक, उपयोगी और ज्ञानवर्धक लगा होगा। अगर आप इसे जरा भी ज्ञानवर्धक पाते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आपके सहयोग से ये सत्र आगे और भी उपयोगी हो सकेंगे, ऐसी उम्मीद करती हूँ। तो अगले सत्र के इंतजार में रहिए। धन्यवाद।